हेलो बच्चों, आज कक्षा चार में हमारा विषय है पर्यावरण अध्ययन और पाठ का नाम चलो स्कूल चलें। तो चलिए मिलकर इन प्रश्नों को हल करते हैं। प्रश्न नंबर एक, चित्र को ध्यान से देखें व उसके बारे में लिखें। तो पहला चित्र हम देखते हैं तो ये है लकड़ी या बाँस का पुल। तो इसके विषय में हम लिख सकते हैं कि यह लकड़ी का पुल है और इसमें कुछ समय के बाद मरम्मत की ज़रूरत होती है। दूसरा, ये है सीमेंट का पुल। तो इसके बारे में हम लिख सकते हैं, यह सीमेंट का पुल है, इसका प्रयोग लंबे समय तक बिना मरम्मत के किया जा सकता है। प्रश्न नंबर दो, हमारे देश के, हमारे देश के विभिन्न क्षेत्रों में स्कूल जाने के लिए बच्चे कौन-कौन से अलग-अलग यातायात के साधनों का प्रयोग करते हैं? तो इसका उत्तर हम लिख सकते हैं, हमारे देश में विभिन्न क्षेत्रों में स्कूल जाने के लिए बच्चे अलग-अलग साधन का प्रयोग करते हैं, जैसे असम में बाँस के पुल, लद्दाख में ट्रॉली, केरल में वल्लम या नाव, राजस्थान में ऊँट गाड़ी, गाँव में बैलगाड़ी। कभी-कभी तो बच्चे जंगल पार करके भी स्कूल जाते हैं। उत्तराखंड में बच्चे पथरीले रास्तों से स्कूल जाते हैं। प्रश्न नंबर तीन, हम भारी सामान उठाने के लिए पुली यानी घिरनी का प्रयोग क्यों करते हैं? तो इसका उत्तर हम लिखेंगे, हम भारी सामान उठाने के लिए पुली या घिरनी का इस्तेमाल इसलिए करते हैं क्योंकि पुली से भारी वस्तु भी कम ताकत से उठाई जा सकती है। प्रश्न नंबर चार, निम्न चित्रों को पहचान कर यातायात के साधनों का नाम लिखिए। तो पहला चित्र हम देखते हैं, ये इसको बोलते हैं फटफट सेवा या जुगाड़ गाड़ी। इसी तरह अगला है ट्रॉली, इसका प्रयोग नदी को पार करने के लिए किया जाता है पहाड़ी क्षेत्रों में। तीसरा ये चित्र है मोटरसाइकिल का, तो आप लिख सकते हैं मोटरसाइकिल। अगला है जीवन कौशल आधारित प्रश्न, पौधों का ध्यान कैसे रखें व हरित खाद निर्माण। तो पहला है, बच्चे अपने घरों में कोई भी खाली प्लास्टिक की बोतल या कुछ भी ऐसा जो कि गमले की तरह लगे, उसमें एक छोटा फूलों का पौधा या जो भी पौधा उन्हें आराम से मिल जाए उसे उस बोतल में लग, गमले में लगाए, वह उसकी देखभाल करे। तो आपको एक पुरानी बोतल लेनी है और उस पर पौधा लगाना है, गमले, उसको गमला बनाना है। जिस तरह से यहाँ पर कुछ बोतलें दी हुई हैं, इस तरह से आपको काट के उसको उसमें कोई पौधा लगाना है और उसकी देखभाल करनी है। देखभाल यानी उसको धूप में रखना है, उसको पानी देना है रोज़।
नंबर दो, अपने घर का गीला व सूखा कूड़ा अलग अलग इकट्ठा करें। दो तरह के कूड़ेदान के विषय के में जानकारी एकत्रित करें। वह एक सूची बनाएँ कि कौन सा कूड़ा किस कूड़ेदान में जाना चाहिए। तो देखो बच्चों, हमें अपने घर में जो कूड़ा होता है उसको दो तरह के कूड़ेदान में अलग अलग इकट्ठा करना चाहिए, जैसे गीला कूड़ा और सूखा कूड़ा। तो गीले कूड़े में आप ऐसे सामान रख सकते हैं जैसे केले का छिलका या सब्जियों के छिलके। तो इस तरह के कूड़ा आप गीले कूड़े में रखेंगे और सूखे कूड़े में आप या कोई रैपर हो, कोई आप चिप्स खाते हैं, चिप्स के रैपर, तो उनको आप सूखे कूड़े में अलग से रख सकते हैं या कोई कांच की वस्तु अगर टूट गई है तो उसको अलग से रखना है। तो इस तरह से आपको अपने घर के कूड़े को अलग अलग बांटना है, गीले कूड़े में और सूखे कूड़े में। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।